पिछले ही वीडियो में मैंने बता दिया था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाली ये वीडियो है। उस वीडियो में मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स बताए थे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स तुम्हें लगने वाली है जब तुम्हारी अलॉटमेंट आ जाएगी, उसके बाद जब तुम कॉलेज को विजिट करोगे। तो उस वीडियो में मैंने बताया था कि नेक्स्ट वीडियो जो आने वाली है वहाँ पर मैं तुम्हें बताऊंगा जब तुम्हारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगी तो उसके बाद क्या-क्या आउटकम हो सकती है। यानी कि जब तुम्हारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वहाँ पर कॉलेज में जब तुम जाओगे करवाने तो वहाँ से फिर क्या तुम्हें वहाँ पर एडमिशन मिल पाएगी, या फिर क्या तुम्हें फिर से नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करना होगा, या फिर क्या तुम सारे राउंड से बाहर हो जाओगे। उन सारी चीज़ों की डिस्कशन मैं इस वीडियो में करने वाला हूँ। इस वीडियो को तुम एंड तक ध्यान से देखो, फिर तुम्हें अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी कि जब तुम्हारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी उसके बाद क्या क्या हो सकती है। तो देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, present allotment may be cancelled if it is found that the candidate is not eligible for the present allotment due to his her actual academic scores, category certificate etcetera. इसका मतलब ये है कि तुम्हारी जो भी प्रेजेंट अलॉटमेंट होगी, फर्स्ट राउंड में तुम्हें जो भी अलॉटमेंट मिलेगी वो हो सकता है कि कैंसिल भी हो जाए अगर तुम्हारी एकेडमिक स्कोर मैच नहीं होती है। सपोज तुमने डिप्लोमा की सर्टिफिकेट्स लेके गए और तुमने वहां पर जब वेरिफिकेशन के लिए उन्हें दिया और उन्होंने जब मैच किया तो तुमने काउंसलिंग के टाइप रजिस्ट्रेशन में कुछ और फिल कर दिया था और वहां पर तुम्हारी एकेडमिक स्कोर कुछ और दिख रही है। तो क्योंकि जो तुमने रजिस्ट्रेशन के टाइम फिल किया था उसके अकॉर्डिंग तुम्हें वहां पर कॉलेज अलॉट हुई है और वहां पर तुम्हें कुछ और मार्क्स मिली है, कम मिली है या फिर जो भी, तो तुम्हारी उसके कारण क्या होगी, अलॉटमेंट वो कैंसिल हो जाएगी। या फिर सपोज तुमने कैटेगरी में ओबीसी ए, ओबीसी बी या फिर एस सी एस टी को फिल करके रखा था और जब तुम वहां पर वेरिफिकेशन के लिए गए तो तुम वहां पर अपनी सर्टिफिकेट को प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हो, या फिर तुमने जो भी सर्टिफिकेट प्रोड्यूस किया वो सर्टिफिकेट वहां पर तुम्हारी एक्सेप्ट नहीं की गई, यानी कि तुम्हें वो रिजेक्ट कर दिया गया, तुम्हें बोला गया कि ये सर्टिफिकेट नहीं चलेगा, आपको फिर से रिन्यू करवाना होगा या फिर फिर से बनवा के लाना होगा। अगर उस तरह की कोई भी चीज होती है तो तुम्हारी वो अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगी और such candidate will be automatically considered in next round with their revised academic score या फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट, यानी कि तुम्हें फिर से नेक्स्ट राउंड में चांसेस दिया जाएगा, वहां पर तुम फिर से जाकर कैटेगरी सर्टिफिकेट या फिर जो भी एकेडमिक स्कोर होगी उसे तुम ठीक करवाकर वहां पर फिर से पार्टिसिपेट करोगे नेक्स्ट राउंड में, और फिर तुम्हारी नेक्स्ट राउंड में जो अलॉटमेंट आएगी वहां पर जाकर फिर तुम्हें वेरिफिकेशन और एडमिशन वो सारी चीजें करवानी होगी। तो इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ किसी भी तरह की कोई भी गलती मत करना। रजिस्ट्रेशन जब होगी काउंसलिंग की तो वहां पर अच्छे से फिल करना सारी चीजें, अपनी एकेडमिक स्कोर को भी अच्छे से फिल करना, क्योंकि वहीं से सारी चीजें डिसाइड होगी कौन कौन सी चॉइसेस तुम्हें मिलने वाली है फिल करने के लिए। और कैटेगरी भी अपने अकॉर्डिंग फिल करना, जो भी कैटेगरी से तुम बिलोंग करते हो, जो भी सर्टिफिकेट तुम्हारे पास होगी उसी कैटेगरी को फिल करना। अगर तुम जनरल कैंडिडेट हो तो तुम OBC A, OBC B, SC, ST ये सारी चीजें फिल करने मत जाना, क्योंकि जब तुम वेरिफिकेशन के लिए जाओगे अगर वहां पर तुम प्रोड्यूस नहीं कर पाए सर्टिफिकेट तो तुम्हारी वो अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगी। तो इन सारी चीजों को अच्छे से ध्यान में रखो। और अगर तुमने अब तक वो काउंसलिंग डॉक्यूमेंट वाली वीडियो नहीं देखी है तो तुम जाकर उसे देखो पहले, इससे पहले ही तुम्हें वो वीडियो मिल जाएगी, या फिर तुम जाकर डिस्क्रिप्शन में भी तुम चेकआउट कर सकते हो, वहां तुम्हें उसकी लिंक मिल जाएगी, तुम उसे भी देखो, वहां पर तुम्हें समझ में आएगी कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स तुम्हें रेडी रखनी है। अब देखो, if the verification is successful the candidate will give his her upgradation choice as yes और नो। पहले भी मैंने वीडियोस में बताया था कि तुम्हें यस अपग्रेडेशन फॉर्म या फिर नो अपग्रेडेशन फॉर्म को फिल करनी है। वो जैसे ही वेबसाइट पर अपडेट होगी, जैसे ही आएगी, मैं तुम्हें बता दूंगा कैसे क्या फिल करनी है।
लेकिन हाँ, जैसे ही तुम्हारी वेरिफिकेशन होगी वहां पर तुम्हें ये येस या नो अपग्रेडेशन फॉर्म को देनी होगी। चलो आगे मैं बताऊंगा किसको येस देना है, किसको नो अपग्रेडेशन देना है। If the candidate has been allotted a seat of his her first choice, then after successful document verification he she has no option but to freeze his her seat. Such candidate must opt for no upgradation and complete all admission formalities, PI reporting at the respective institute and collect signed physical reporting receipt. तो देखो, सपोज तुमने 1 2 3 4 5 6, सपोज तुमने 7 चॉइस को फिल किया। ट्राई करना मैक्सिमम से मैक्सिमम चॉइस फिल करना, चॉइस फिलिंग में कोई मिस्टेक मत करना। यहाँ पर बस मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। सपोज तुमने 7 चॉइस को फिल किया और यहाँ पर सपोज तुमने जो फर्स्ट चॉइस को फिल किया था, सपोज तुमने सबसे पहले जादवपुर यूनिवर्सिटी की कोई ब्रांच को फिल किया, तो तुम्हें जैसे ही ये चॉइस मिल जाएगी, अगर फर्स्ट अलॉटमेंट में जैसे ही रिजल्ट आएगी अलॉटमेंट की और तुम्हें अगर ये चॉइस मिल जाती है तो तुम्हारे पास फिर कोई ऑप्शन नहीं रहेगी, तुम्हें यहीं पर जाकर फिजिकल वेरिफिकेशन करवानी होगी, यानी कि जादवपुर यूनिवर्सिटी में, और फिर तुम्हें इसी पर्टिकुलर ब्रांच में एडमिशन लेना होगा और तुम्हें उस केस में नो अपग्रेडेशन फॉर्म को फिल करनी होगी और सारी एडमिशन की फॉर्मेलिटीज को तुम्हें पूरी करनी होगी। तो वहां पर तुम्हें पीआई रिपोर्टिंग लेटर यानी कि प्रोविजनल एडमिशन लेटर दे दिया जाएगा और तुम उसे संभाल कर अच्छे से रखना जब तक कि तुम्हारी कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस नहीं हो जाती है। और तुम्हें ध्यान रखना है कि वो तुम्हें जो फिजिकल रिपोर्टिंग रिसिप्ट मिलेगी उस पर वहां पर साइन रहनी चाहिए। वो पीआई रिपोर्टिंग ऑफिसर जो भी होंगे वहां पर, जिस भी इंस्टीट्यूट में तुम जाओगे वेरिफिकेशन के लिए, वो वहां पर उसमें साइन करके तुम्हें दे देंगे, तुम्हें वो अच्छे से रखनी होगी। Of course such candidate can not participate in mop up round, यानी कि मॉपअप राउंड में भी वो सारे कैंडिडेट पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। ध्यान रहे मैं उस कैंडिडेट की बात कर रहा हूं जिसे जितने भी चॉइस उसने फिल किया था, अगर उसे फर्स्ट चॉइस मिल जाती है तो वैसे कैंडिडेट की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। अब देखो, on the other hand if the candidate does not complete admission formalities, PI reporting, he she will be debarred from any allotment in any future round. यानी कि अगर तुम वहां पर अपनी फॉर्मेलिटीज को पूरी नहीं करते हो, एडमिशन की फॉर्मेलिटीज को, तो तुम फिर वहां से काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे और फिर तुम्हें और कोई भी फ्यूचर राउंड में पार्टिसिपेट करने का चांस नहीं दिया जाएगा। यहाँ से तुम्हें एक और चीज़ सीखने को मिलनी चाहिए कि तुम्हें जो चॉइस फिलिंग करनी है वो अच्छे से करनी है। अगर सपोज तुमने फर्स्ट ही चॉइस कुछ खराब सा फिल कर दिया, सपोज तुमने फर्स्ट चॉइस में कोई भी प्राइवेट कॉलेज को फिल कर दिया और तुम्हारी रैंक मान लो 1000 के अंदर है, 800 के आसपास तुम्हारी रैंक है, तुम्हें अच्छी सी एक कोई गवर्नमेंट कॉलेज में कोई अच्छी ब्रांच मिल जाती है, तुमने कोई प्राइवेट कॉलेज को फिल कर दिया फर्स्ट ही चॉइस में, तो इसके कारण क्या होगी, जब फर्स्ट राउंड की अलॉटमेंट आएगी तुम्हारी इतनी अच्छी रैंक है, इसके कारण क्या होगी, तुम्हें फर्स्ट ही चॉइस अलॉट हो जाएगी और तुम्हें यही कॉलेज में जाकर फिर एडमिशन करवानी होगी। तुम्हारे पास कोई चांस नहीं रहेगा कि फिर तुम नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करो या फिर फिर से तुम अपने चॉइस को फिल कर पाओ या फिर तुम अपने फिर गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ने की जो चांसेस थी तुम उसे ले पाओ, वो सारी चीज़ें तुम मिस कर दोगे। इसलिए चॉइस फिलिंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, ये बार बार मैं बोलता आ रहा हूँ। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तुम नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉर्म मिलेगी, तुम उस फॉर्म को फिल करो और हम लोग तुम्हारी पूरी हेल्प करेंगे कैसे तुम्हें चॉइस फिलिंग करनी है, कैसे तुम्हें सारे चॉइस को अरेंज करना है, कौन सी कोर्स को किस कॉलेज की पहले फिल करनी है, किसको बाद में फिल करनी है, ताकि तुम्हें एक अच्छा सा अच्छा कॉलेज मिले और एक अच्छी सी अच्छी ब्रांच मिले। अगर तुम्हें हम लोगों की Personal Counselling Guidance को ज्वाइन करनी है तो तुम हम लोगों को इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हो, वहाँ से भी तुम ज्वाइन कर सकते हो, या फिर तुम्हें डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म मिलेगी तो वहाँ पर डायरेक्ट फिल कर सकते हो। ध्यान रखना जो मोबाइल नंबर तुम फिल करोगे उसे तुम अच्छे से फिल करना, क्योंकि जब तुम फॉर्म को सबमिट करोगे उसके बाद उसी नंबर पर तुम्हें कॉल जाएगी और सारी बातें फिर वहीं पर होगी। अब देखो, if the candidate has been allotted a seat of his or second और later choice, then after successful document verification he she can opt for no upgradation if he she wishes and complete admission procedure. Such candidate also cannot participate in mop-up round. But if the candidate opts for no upgradation and then does not complete admission, he she will be debarred from any seat allotment in any future round. अब देखो, अब तुम्हें जो 1 2 3 4 5 6 7, सपोज तुमने इतनी चॉइस को फिल करा, तुम्हें फर्स्ट चॉइस जो है तुम्हें नहीं मिली। अब सेकंड से लेके नीचे कोई भी चॉइस अगर तुम्हें मिलती है, कोई भी चॉइस, सपोज तुम समझो तुम्हें सेकंड मिल गई, थर्ड, फोर्थ, कोई भी अगर मिलेगी कोई एक चॉइस, तो तुम्हें जो है यस अपग्रेडेशन और नो अपग्रेडेशन फॉर्म दोनों फॉर्म फिल करने के चांसेस रहेगी। या तो तुम यस फिल कर सकते हो या तो तुम नो। और अगर तुम नो को फिल करते हो तो फिर वहां पर तुम्हें एडमिशन की सारी फॉर्मेलिटीज को पूरी करनी होगी और फिर तुम मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे, क्योंकि जैसे ही तुम्हारी एडमिशन कंप्लीट होगी तुम फिर काउंसलिंग से वहां से बाहर हो जाओगे। और हाँ, अगर तुम नो अपग्रेडेशन को फिल करते हो और इसके बाद अगर तुम एडमिशन कंप्लीट नहीं करते हो तो फिर भी तुम जो है सीट अलॉटमेंट से बाहर हो जाओगे, फिर फ्यूचर में तुम्हें कोई भी अलॉटमेंट नहीं मिलने वाली है। इसलिए कौन सी अपग्रेडेशन फॉर्म भरनी है वो तुम्हें ध्यान से भरनी होगी। मैं तुम्हें अपडेट कर दूंगा, अच्छे से बता दूंगा yes upgradation no upgradation form में क्या डिफरेंस है, किसे कौन से फिल करनी है। यहाँ पर मैंने बता दिया तुम्हें, I hope समझ में आ गई होगी। तुम्हें सेकंड से लेके अगर नीचे कोई भी चॉइस मिलती है तो तुम चाहो तो यस भी फिल कर सकते हो, चाहो तो नो भी फिल कर सकते हो। तुम्हें अगर फर्स्ट चॉइस मिली है तो तुम्हें नो ही फिल करनी होगी और तुम्हें वहीं पर एडमिशन करवानी होगी। अगर तुम्हें सेकंड से नीचे कोई भी मिलेगी तो तुम यस नो दोनों फिल कर सकते हो। अगर तुम नो फिल करोगे तो तुम्हें एडमिशन करवानी होगी। अगर तुम यस फिल करते हो तो देखो यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में यहाँ लिखा हुआ है, he she can also opt for yes upgradation and so not take admission in first round, such candidate will be considered for possible upgradation in second round. तो अगर तुम यस अपग्रेडेशन फॉर्म को फिल करके वहां देते हो तो जो भी तुम्हें फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट मिलेगी तुम वहां पर बस जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेना। सपोज यहाँ पर देखो तुमने 1 2 3 4 5 6 7, यहाँ पर सपोज 7 चॉइस थी, तुम्हें फोर्थ चॉइस मिल गई फर्स्ट राउंड में। फर्स्ट राउंड में तुम्हें ये चॉइस मिली, यहाँ पर तुमने जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया। ये एकदम मैंडेटरी है, मैं तुम्हें अभी से बता दे रहा हूँ। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तुम तुरंत करवा लेना जैसे ही जो भी अलॉटमेंट तुम्हें फर्स्ट राउंड में मिलेगी। तो तुमने इस कॉलेज को विजिट किया और यहाँ पर जाकर तुमने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लिया और यहाँ पर तुमने यस अपग्रेडेशन फॉर्म को फिल कर दिया। फिर जैसे ही सेकंड राउंड की अलॉटमेंट आएगी, हो सकता है कि तुम्हें यहाँ पर सेकंड, थर्ड या फर्स्ट में से कोई चॉइस मिल जाए। सपोज तुम्हें यहाँ पर सेकंड चॉइस मिल गई सेकंड राउंड के अलॉटमेंट में, जो सेकंड राउंड के अलॉटमेंट की रिजल्ट आएगी तुम्हें ये मिल गई, तो फिर तुम्हारे पास चांस रहेगी तुम यहाँ पर जाकर एडमिशन करवा सकते। तो I hope तुम्हें समझ में आ गई होगी यस अपग्रेडेशन फॉर्म को क्यों फिल किया जाता है, ताकि तुम्हें चांसेस रहे कि नेक्स्ट राउंड में तुम्हें और भी अच्छी चॉइस मिल पाए, ऊपर वाली चॉइस तुम्हें मिल पाए। अब देखो क्या है, if after successful document verification the candidate does not opt for yes upgradation और no upgradation, he she will be considered not interested in admission and will be debarred from any seat allotment in any future round। यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद अगर तुमने यस अपग्रेडेशन और नो अपग्रेडेशन को चूज नहीं किया, फिर भी तुम्हें ऐसा कंसीडर किया जाएगा कि तुम इंटरेस्टेड नहीं हो काउंसलिंग प्रोसेस में और तुम्हें वहां से बाहर कर दिया जाएगा, फिर तुम्हें आगे कोई भी चांस नहीं दी जाएगी। तो तुम्हें ध्यान रखनी है, तुम्हें यस या नो को फिल कर देना है। और ये मैं आगे आने वाले वीडियोस में जरूर बताऊंगा किसको यस फिल करना है किसको नो, इसे डिटेल में बताऊंगा, सारी चीजें बताऊंगा, कैसे तुमको फॉर्म फिल करनी है, कैसे तुम्हें डाउनलोड करनी है फॉर्म को। तो इन सभी चीजों के लिए तुम चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। आने वाली हर एक वीडियो तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो भी तुम्हें अगर हेल्पफुल लगी तुम इस वीडियो को एक लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स के ग्रुप में शेयर करो, उन्हें भी काफी हेल्प मिलेगी। और किसी भी लेटेस्ट अपडेट को मिस मत करो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। Thank you for watching this video. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।